कि जहें दोस्तों कि मैं अम्दिर खान खान हिश्री सेंटर के यूटूब चनले साब कर स्वागत करता हूं दोस्तों अन्लाइन क्लास मेरी शुरू हो गई है जिन जिस किसी को भी कला की ओनलाइन क्लास करनी है तो मेरे उपर दिए गए थंबिल पर नंबर जो दिए गए उस नंबर मुझे वार्टसप कर सकते हैं या अपना या तो मुझे कॉल कर सकते हैं लाइफ क्लास स्टार्ट है मैं आपको इंडियन आर्ट वेस्टन आर्ट टेकनिकल अर्ट सब के बारे आपको बताएंगे आज बहुत इंट्रेस्टिंग एक कलाकार को लेकर करके आया हूं उस कलाकार का नाम है समीर मंडल हम बात करते हैं समीर मंडल समीर मंडल इनका जन 13 मार्च 1952 में और इनकी इम्रत्व 24 परगना जिला पस्षी मंगाल में इनकी इम्रत्व की अगर हम बात करते हैं तो इनकी इम्रत्व अभी नहीं हुए अर्थात ये अभी जीवित हैं ये जीवित हैं तो इस कलाकार की बारे मात करते हैं तो ये समीर मंडल जो है ये मुख रूप से जल रंग द्रश चित्र बनाने में माहिर थे यानि ये जल रंग द्रश चित्र बनाने में माहिर थे समीर मंडल दो हजार सूला में कोशन आया था वो कौन सा कलाकार है जो जल रंग द्रश चित्र बनाने में माहिर है और वरतमान में बंबई में रहता है उस चित्कार का नाम क्या है उनमें एक विकल्प था समीर मंडल तो जल रंग द्रिश्चित बनाने में माहिर थे वरतमान में बंबई में रहते हैं और इस कलाकार का नाम है समीर मंडल यानि समीर मंडल जल रंग द्रिश्चित बनाने में माहिर है और इस पकार सी एक समकालीन कलाकार है ये क्या है समकालीन कलाकार है तो समीर मंडल समकालीन कलाकारों बिनकी गिंती की नहीं जाती है दियान रखे का दोस्तों समीर मंडल की गिंती समकालीन कलाकारों बिनकी गिंती गिंती गिनी जाती है इस तरह से समीर मंडल अपने समय के बड़े ही अभी वरतमान में बड़े ही महतपूर कलाकार है और जन्रंग के बारे में मास्टर आदमी है जन्रंग के बारे में बहुत अच्छा है इस तरह से इस महान कराकार का जो जन्ग हुआ था वो 13 मार्च 1952 में 24 परगना के एक छोटा सा गाउं है उस गाउं का नाम है बाली 24 परगना के छोटे से गाउं जो 24 परगना पश्ची मंगाल में है छोटे से गाउं जानी बाली में इनका जन्म हुआ इनकी प्रारंबिक सिच्छा वहीं हुई फिर इनोंने 1975 में कलकत्ता के गवर्मेंट कालेज में क्राफ्ट आइन फाइन आर्ट इनोंने 1975 में फाइन आर्ट से इनोंने क्या किया इसनात किया यानि 1975 में कलकत्ता के कॉलेज से इनोंने फाइन आर्ट में इनोंने इसनात किया अब इनको कला की जानकारी हो चुकी थी और अधिक कला की जानकारी प्राप करने के लिए 1975 में ही चले गए फिर ये जर्मनी जर्मनी में उन्होंने वहाँ पे कला सिच्छा प्राप की अब जर्मनी में उन्होंने वहाँ कला सिच्छा प्राप की जब ये 1980 में वापस आए 1980 में वापस आए 1980 में जब ये वापस आए 1980 में वापास आये तो इनका विभा हो गया और विभा जिससे उवा था। उस महिला का नाम उस लड़की का नाम था मधुमिता। मधुमिता ये इनकी पत्नी बनी और इससे इनके दो पुत्र पैदा हुए एक पुत्र का नाम था सोमिकल एक का नाम था सोमिक और दूसरे का नाम था सोहिनी ये इनके दो बच्चे हुए इनके दो बच्चे हुए यानि समीर मंडल की पत्नी का नाम था मदुमिता और समीर मंडल के पुत्र और पुत्री का नाम था सोमिक और सोहिनी ये इनके दो बच्चे थे कुल मिलाकर के समीर मंडल जल रंग पे स्टार्टिंग काम कर चुगे थे जल रंग पे उन्होंने जो काम करना शुरू किया समीर मंडल ने खास बात यह है कि ये जल रंग के चित्र जल रंग के चित्र जल रंग के चित्र जल रंग के चित्र तैल चित्र से मिलते जुलते बनाती थे यानि जल्रंग वाली जित्ञार है मुखसे कुछ महादपूर्ग रोए मिलते हैं जैसे इनके महातपूर चित्र देखने मिलते हैं जैसे इनोंने कुछ कुछ इनोंने थिलाडियों के चित्र बनाए थिलाडियों के चित्र बनाए ऐसे खिलाडियों में चित्र कपिल देव का चित्र इनोंने बनाया राहुल द्रविड का चित्र बनाया इसी तरीके से लिएंडर पेस यानि टेनिस खिलारी लिएंडर लिएंडर पेस का चित्र बनाये इन्होंने इसी तरीके से इन्होंने एक है साहनी अगरवा साहनी अबराहम का चित्र बनाये इन्होंने इसी तरीके से इन्होंने सानिया मिर्जा का चित बनाये इन्होंने सानिया मिर्जा का चित इन्होंने बनाया तो इस तरह से इन्होंने बहुत सारे चित इन्होंने कई खिलाडियों के चित इन्होंने बनाये इसके इलावा इनोंने कुछ अलग तरह कि बनाया जैसे टित्लियों के चित्र नो ने बनाया इसी तरह से इन्होंने इन्होंने फ्लावर पॉट किसका कहेंगे इस प्रकार से इन्होंने सभी चीत्र जलरंगी थे उनके सभी चित्र जलरंगी थे सब्यट्र वहते थे जल रहें नहीं होते थे तो आगे वोग देखते हैं अब इनके बारे में जानने इन्हों ने कि फिल्मों से संबंधित चित्र बनाये कौन कौन से फिल्मों संबंधित चित्र ने बनाया हीरो निर्देशक निर्देशक गुरुदत का गुरुदत का चित्र बनाया इसी तरीके से डिम्पल कबारिया का डिम्पल कपारिया का चित्र बनाया इसी तरीके से इन्होंने टिम्पल कपारिया इसी तरीके से नर्गिस का चित्र बनाया इसी तरीके से इन्होंने राज कपूर का राज कपूर का चित्र बनाया कि यानि फिल्मी दुनिया के भी इनो रहे बहुत साले ही बनाई लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट इनकी चूड रहे है उसको आपको ध्यान दे ना है फिल्मी दुनिया से संबंधित ये काम इनों ने किया है और एक फिल्म आई थी 2016 में दोस्तों 2007 में एक फिल्म आई थी उस फिल्म का नाम था तारे जमी पर तारे जमी पर आप लोग जानते हैं कि तारे जमी पर इसमें अभी ने जो किया था वो आमिर खान ने किया था और एक किया था दर्शील सफारी दर्शील सफारी इन दो लोगों ने अभी ने किया था इसमें आमिर का नाग खान का इस फिल्म में नाम था निकुंभ और दर्शील सफारी का जो नाम था उसमें नाम था इशान तो इस फिल्म में हम बताना क्या चाहे है कि समीर मंडल का काम क्या था समीर मंडल ने इस फिल्म में तारे जमी पर एक टीचर का अभीने यानि छोटा से टीचर अभीने को रोल किया था फिल्मों से संबंदित थे 2007 में तारे जमी पर इनोंने फिल्म बनाई थी तारे जमी पर फिल्म बनी थी उसमें आमिर खान मुल थे यानि मुख थे इनका उनमें नाम था निकुंडू तरशील सफारी निका नाम था इशान और स्विम समीर मंदल उस फिल्म में दिखाया गया था कि दर्शिल सफारी ने एक पेंटिंग बनाई थी और उस को बहुत ही फस्ट इनाम मिला था आमिर खान तो अपने समय के बहुत अब चितकार सबसे ज्यादा उनसे प्रेरित होने वाले इंदौर के इन दोर के चितकार हैं एक चितकार का नाम है समीर मंडल के को जो फालो करते हैं उनको फाइन उनको मानते हैं एक का नाम मैंने बता है सफदर सामी और दूसरे का नाम है प्रभु जोशी ये भी दोनों चितकार हैं ठीक है और ये चितकार जलरंग पर काम करते हैं यानि समीर मंडल से प्रेलित हो करके इन दौर की दो चितकार जो जूनियर चितकार हैं उन लोगों में सभधर सामी और प्रभु जोशी दोनों ही जलरंग पर काम करते हैं इसे बहुत ही ज़ादा प्रेलित हैं समीर मंडल ने जल दंग बहुत प्यारे प्यारे चित बनाए बहुत अच्छे चित बनाए हैं कहते हैं कि इनके चित्रों की जो कीमत है कीमत है इनके चित्रों की असी हजार से लेकर ठीक हैं एक लाग से उपर यानि एक लाग से उपर तक इनके बिखते हैं तो समीर मंडल अपने समय के बड़े important चितकार है समीर मंडल से question पूछा जा चुका है मैंने पहले भी अपने student को बता चुके हैं इससे पहले मैंने आपको एक वीडियो डाला था नीलीमा शेक का वो भी उसमें question पूछा गया था नीलीमा शेक का question ये था कि विंग चंपा गु से ये अपने समय के अभी भी बहुत ही नामी चितकार हैं समीर मंडल को आप लोग पढ़िए देखिए तो दोस्तों मैं चाहता हूं कि आप मेरे इस वीडियो पर देख करें लाइक करें सब्क्राइब करें जो नए लोग है वागर जुड़ना चाहते हैं मुझसे मेरी class 210 प्लस question करा दूंगा लेकिन अगर आप मेहनत मेरे साथ करते हैं मेरे साथ जुड़े रहते हैं तो तब तक के लिए आपको जैहिन धन्यवाद